Hare Ram Hare Ram Hare Krishna Hare Krishna.
आपने देखना शुरू कर दिया है Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। सैकड़ों सालों के बाद प्रभु राम का अयोध्या में आगमन हो रहा है। पूरे देश के साथ साथ दुनिया के कोने कोने में आस्था रखने वाले रामलला के दर्शन और रामलला के पधारने को लेकर ललायित हैं। तो दूसरी तरफ राजधानी पटना सहित हर जगह पर राममय माहौल दिख रहा है। राजधानी पटना के देखें तो सड़कों पे आप देखिए किस तरीके से सड़कों पर लोगों का हुजूम है, मंदिर के बाहर लोगों की भीड़ है। इसके अलावा आप खुशियों का त्यौहार दीपावली, जो दियों का त्यौहार माना जाता है, उसकी तैयारी भी आज आपको खुद दिख रहा है। यानी कि दीपावली मानो अभी ही आ चुका है। जिस तरीके से दिए के बाज़ार भी सजे हुए हैं, आप देख रहे हैं किस तरीके से दिए की दुकानों के पास भी लोगों की भीड़ पहुंची है। इसके अलावा किस तरीके से मंदिर के पास लोग बड़े-बड़े प्रोजेक्टर पर अयोध्या में रामलला का कैसे आगमन हो रहा है उसको देखने के लिए लोगों की भीड़ पहुंची है। लोग एक दर्शन बस रामलला का करना चाहते हैं। लोगों की इच्छा है, जो पहुंचने में कामयाब हुए वो अयोध्या में भीड़ यानी कि साक्षात दर्शन करने में मशगूल हैं, लीन हैं। तो दूसरी तरफ जो लोग नहीं पहुंच पाए हैं वो अपने आसपास के स्थानीय मंदिर के पास की भीड़ ये दर्शन का है, ये आस्था का है और विश्वास का है। राम जो कि सैकड़ों साल के बाद अपने जन्मभूमि अयोध्या में पधार रहे हैं और इसकी जो तैयारी है, पूरा माहौल ही भक्तिमय है। पूरा माहौल एक शक्ति का के रूप में भी आप इसे समझ सकते हैं, देख सकते हैं। जिस तरीके से श्रद्धालुओं की भीड़ है, जिस तरीके से श्रद्धालु आस्था को लेकर पहुंच रहे हैं, खास करके जो बैनर और पोस्टर में भी आपको दिख रहा है, पूरी तरीके से झंडे से जो है माहौल रामनवमी का दिख रहा है, मानो रामनवमी आज ही है। लेकिन ये ना तो रामनवमी है ना ही दीपावली है, है तो सिर्फ और सिर्फ अयोध्या में राम जन्मभूमि, जहां अपने घर या अपने कहें कि अपने जन्म स्थान पर रामलला पधार रहे हैं और इसके बाद से लोगों का दर्शन भी शुरू हो जाएगा। तो ये भीड़ राजधानी पटना के सड़कों पर की है, राजधानी पटना के मंदिरों की है। ये आपको दिखा रहा हूँ मैं किस तरीके से अशोक राजपथ जो पटना का ऐतिहासिक सड़क है उसकी ये भीड़ है, किस तरीके से लोग पहुँचे हैं, किस तरीके से लोगों का आस्था मंदिर के बाहर दिख रहा है और सबके मुख पर सबके आस्था, सबके विश्वास राम है और सबका इच्छा यही है कि बस एक बार रामलला का दर्शन हो जाए। और इसी दर्शन को लेकर अपने स्थानीय मंदिर में विश्वास, आस्था और फिर भक्ति के भाव से मंदिरों के पास भी पहुंचे हैं। और जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि खरीदारी को लेकर खास करके जो पूजा का सामान है, पूजा की दुकानों पर भी लोगों की भीड़ है, चाहे वो झंडे की बात हो या फिर दिए की बात हो या इसके अलावा पूजा सामग्री की बात हो, हर जगह पे लोग काफ़ी आस्था और भाव से पहुँचे हैं। और लोगों का बस एक ही सपना है, एक ही आस्था है, सैकड़ों सालों के बाद जो प्रभु राम अपने जन्मभूमि के वापस लौट रहे हैं, उत्साह है, लगन है, जोश है और अंदर से भक्ति भाव का उत्साह भी है। तो ये वीडियो, ये तस्वीर आप देख रहे थे मंदिर के बाहर की, अशोक राजपथ की, राजधानी पटना की, जहां पे लोगों का आस्था का जन सैलाब उमड़ा है और लोग अपने भक्ति भाव से पहुंचे हैं। आपने इस वीडियो को देखा है, आप अपनी राय Ram Mandir के प्राण प्रतिष्ठा के बारे में क्या रखते हैं, अयोध्या के जो भव्य Ram Mandir का निर्माण हुआ है उसके बारे में क्या रखते हैं। आप भी अगर जाने का लालसा रखते हैं, आपको भी मौका मिले तो आपकी अपनी प्रतिक्रिया राय क्या है कमेंट के रूप में हमें ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए बने रहिए Live Bihar के साथ। आपका शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।